दोस्तों, हम आ गए अपने power query के चैप्टर 14 में। लास्ट टाइम हमने सीखा था हम आपस में एक्सेल को रिलेशन कैसे देते हैं पावर क्वेरीज में। आज हम सीखेंगे पावर क्वेरीज में रिलेशन तो हमने दे दिया, मगर बहुत सारे अलग से ऑप्शंस आते हैं जैसे one to one, one to many और many to many. ये रिलेशन एग्जैक्टली होता क्या है, तो आज इसी चैप्टर में हम ये पूरा एंड टू एंड पढ़ेंगे कि relationship one to one, one to many, many to many relationship क्या होता है और ये कैसे चलता है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए अपने कंप्यूटर स्क्रीन में चलते हैं और ये सीख लेते हैं। तो हम आ गए अपने चैप्टर 14 में। हम बिल्कुल वहीं से शुरू कर रहे हैं जहां पे हमने अपना चैप्टर 13 को क्लोज किया था। हम फटाफट से अपने data model में चलते हैं और हम many to many या one to many options relationship जिसे हम कहते हैं वो सीख लेते हैं। मैं आया अपने डेटा में, मैंने डेटा में क्लिक किया, मैं अपने data model के अंदर आ चुका हूं। इसको क्लिक करना है, आपको ऑलरेडी पता है data model के अंदर हम कैसे जाते हैं। आपको या तो इसको क्लिक करना है, नहीं तो आप अपने पावर पिवट में भी क्लिक करके अपने data model के अंदर जा सकते हैं बिल्कुल मैनेज से। तो हम आ गए अपने data model के अंदर। data model के अंदर अगर मैं देखूं मुझे डायग्राम व्यू में जाना है तो मैं डायग्राम व्यू में आ चुका हूं। हमने लास्ट टाइम इसमें रिलेशन दिया था, आप देख सकते हैं यहां पे ये सारे मेरे रिलेशन बन चुके हैं। अब सबसे पहले मैं आपको एक और चीज दिखा दूं, अगर आपको कभी कोई रिलेशन देके उसको इनएक्टिव करना हो या एक्टिव करना हो, वो आप कैसे करेंगे। सबसे पहले आपको फॉर एन एग्जाम्पल यहाँ पे मुझे फोर्थ फाइल और यहाँ पे मेरी merge fifth and sixth file, इनका रिलेशन स्टॉप करना है, मुझे इनका रिलेशन नहीं देना, इनएक्टिव करना है, मगर वो रिलेशन रहे मगर मैं डिलीट ना करूं, वो इनएक्टिव कर दूं। तो उसको हम कैसे करेंगे, आपने जहां पे रिलेशन दिया है आपने वहां पे जाना है, राइट क्लिक करना है। जैसे ही आप राइट क्लिक करेंगे यहाँ एडिट रिलेशन आ जाएगा, आप एडिट रिलेशन में क्लिक करिए। अब यहाँ पे अगर आप देख सकते हैं सबसे नीचे मेरे पास एक्टिव लिखा हुआ है। अब जैसे ही इसको आप डीसेलेक्ट कर देंगे तो ये इनएक्टिव हो जाएगा, ये एक्टिव नहीं रहेगा आपका रिलेशनशिप। अब अगर आप ओके करते हैं तो यहाँ पे डॉटेड लाइन आ जाएंगी जो कि पहले एकदम स्ट्रेट लाइन थी। तो आप यहाँ पे मेरा देख सकते हैं यहाँ पे डॉटेड लाइन आ चुकी है। तो इसका मतलब ये रिलेशन है मगर हमने इसे एक्टिवेट नहीं किया हुआ, तो ये वर्क नहीं करेगा। सिमिलर केसेस में अगर आपको इसे एक्टिवेट करना है तो आपको फिर से राइट क्लिक करना है। अब इसमें ही आ जाता है मार्क एज एक्टिव, आप इससे भी एक्टिव कर सकते हैं, नहीं तो फिर से आप एडिट रिलेशन में जाके आप यहाँ पे जो ऑप्शन है आपका चेक बॉक्स, आप इसे चेक कर लीजिए और ये रिलेशन आपका एक्टिव हो जाएगा। मैं इसे एक्टिव करके दिखा देता हूं। मैं राइट क्लिक करता हूं, मार्क एज एक्टिव। जैसे मैं एक्टिव में आया तो ये देखिए ये ऑटोमेटिकली एक्टिव हो चुका है और इसने हमारा दिखा दिया हमारा ट्रांजैक्शन डेट और जो हमारी फिफ्थ एंड सिक्स्थ फाइल थी उसके ट्रांजैक्शन डेट से यहाँ रिलेशन बना हुआ है।
तो ये तो हमने सीख लिया एक्टिव इनएक्टिव कैसे करते हैं अपने रिलेशन को। अब हम आ जाते हैं मेन में जो हमने पढ़ना है आज, जिसे हम कहते हैं one to many और many to one या many to many. ये एग्जैक्टली होता क्या है, तो मैं आपको बता दूं, ये देखिए यहां पे हमारा रिलेशन हो रखा है। तो अगर आप यहां पे देखेंगे यहां पे वन है और यहां पे आप देख सकते हैं यहां पे एक स्टार है। तो इसका मतलब क्या हुआ, मतलब हमारी जो फर्स्ट फाइल है उसमें जो हमारा कस्टमर आईडी है, जिसके साथ भी इसका लिंक है, अगर हम देखें तो कस्टमर आईडी के साथ है, मतलब फर्स्ट फाइल में हमारी कस्टमर आईडी यूनिक है, मगर जो हमने merge fifth and six file करी है उसमें कस्टमर आईडी बहुत सारी है। That means one to many, जहां पे भी आप स्टार का ऑप्शन देखेंगे उसको हम कहते हैं मैनी, जहां पे भी आप वन देखेंगे उसको हम कहते हैं सिंगल, मतलब यूनिक। जो हमारी फर्स्ट फाइल है उसमें यूनिक कस्टमर आईडीज हैं, जो हमारी फिफ्थ एंड सिक्स फाइल है उसमें बहुत सारी कस्टमर आईडीज है। चलिए हम एक एक्सेल में चलते हैं और उसमें सीख लेते हैं एग्जैक्टली one to many दिखता कैसे। तो मैं आ गया हूं अपने एक्सेल शीट में, मैं आपको यहां पे अच्छी तरह एक्सप्लेन कर पाऊंगा one to many कैसे चलता है। तो ये देखिए यहां पे मेरे पास प्रोडक्ट आईडी है और सेल्स है। सिमिलर केसेस में दूसरी शीट में मेरे पास प्रोडक्ट आईडी है और सेल्स है। अब अगर आप देखें मेरी जो प्रोडक्ट आईडी है जो, जो कॉलम ए और बी में बनी हुई है उसमें वन टू थ्री फोर, इसमें चार यूनिक नंबर्स हैं, मतलब ये सिंगल है, ये डुप्लीकेट नहीं है, इसमें बिल्कुल यूनिक है। सिमिलर केसेस में मैनी one to many में अगर आप रिलेशन दे रहे हैं तो दूसरी शीट में देखिए मेरा वन जो है ये तीन बारी है, टू जो है ये भी तीन बारी है, थ्री जो है ये भी तीन बारी है, फोर दो बारी है। मतलब जो मेरी रिलेशन यहां पे बन रही है वो बन रही है one to many. That means यहां पे मेरे पास सिंगल वैल्यूज हैं, यहां पे मेरे पास मल्टीपल वैल्यूज हैं, तो मेरी जो रिलेशन बन रही है वो बन रही है one to many. तो ये आप समझ गए one to many relation exactly चलता कैसे है। तो एक और हम वन टू वन रिलेशन देख लेते हैं। मैं एक और शीट में मूव हो जाता हूं। अब वन टू वन रिलेशन के लिए हमारे दोनों शीट पे एक यूनिक वैल्यूज होनी चाहिए। जैसे आप यहां पे देखिए, यहां पे मेरे पास वन है और यहां पे भी मेरे पास वन है, कहीं भी वन का डुप्लीकेट नहीं है दो अलग-अलग शीट में। इसका मतलब हमारा यहां पे जो रिलेशन बनेगा वो बनेगा one to one, that means unique to unique relation. और अगर आप कभी many to many रिलेशन लगाना चाहें, वैसे अगर आप कभी भी लगाना चाहें many to many रिलेशन कभी लगेगा नहीं। अगर आपने कॉम्बिनेशन, कॉम्बिनेशंस लगा के many to many रिलेशन लगा भी लिया, तब आपके बहुत बारी एरर आएंगे जब भी आप डायग्राम या जब भी आप ग्राफ पुल करेंगे।
तो many to many relation हम कभी नहीं लगाते, one to many या one to one relation ही हम अपने एक्सेल में लगाते। तो इस तरीके से दोस्तों हम one to many या one to one relation लगा सकते हैं। चलिए हम अपने data model में मूव हो जाते हैं और वहां पे देख लेते हैं थोड़ा। तो ये देखिए मैं अपने data model में आ गया हूं। अब आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ रहे होंगे, यहाँ पे मेरा वन है, यहाँ पे मेरा स्टार है, that means मेरा one to many का रिलेशन है। यहाँ पे सिमिलर केसेस पे यहाँ पे वन है, यहाँ पे भी स्टार है, आप देख सकते हैं यहाँ पे हर जगह पे मेरी वन और स्टार है, that means one to many का रिलेशन मेरा data model बिल्कुल सही पिक कर रहा है और बिल्कुल सही तरीके से चलेगा। तो इस तरीके से आप data model में रिलेशन लगा सकते हैं और उनका मतलब भी समझ सकते हैं। ये शीट अगर आपको डाउनलोड और प्रैक्टिस के लिए चाहिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप जाके डाउनलोड करके प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। और मुझे कमेंट देना बिल्कुल मत भूलना दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसी लगी और आपको पावर क्वेरीज में क्या-क्या सीखना है। वैसे तो मैं पूरी सीरीज लाया हूं, आपको एंड टू एंड बताऊंगा। अगर इसके अलावा भी आपको कुछ और सीखना है पावर क्वेरी में तो आप बिल्कुल कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। चलिए दोस्तों, आप लोगों ने वीडियो देखी, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना और अपने कमेंट्स देना बिल्कुल मत भूलना। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।